डेली, वीकली और मंथली rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। सूर्य नक्षत्र परिवर्तन कर रहे हैं 6 जुलाई को, पुनर्वसु में प्रवेश कर जाएंगे और 20 जुलाई तक यहीं पे रहेंगे। उसके बाद पुष्य में प्रवेश कर जाएंगे। पुनर्वसु एक ऐसा नक्षत्र है जो तेज बुद्धि का कारक है, चर स्वभाव का नक्षत्र है, आगे बढ़ने वाला नक्षत्र है, त्रिअंग मुख नक्षत्र है, यात्रा के लिए, कुछ सीखने के लिए बहुत अच्छा नक्षत्र है, व्यापारियों का नक्षत्र है। यहाँ इस नक्षत्र में जो भी जन्मा है बहुत ज़्यादा संभावना है वो कुछ ना कुछ व्यापार करता है, या अगर आपके 10वें भाव के स्वामी इस नक्षत्र में पड़ते हैं आपकी कुंडली में तो भी संभावना है कि आप व्यापार करेंगे। तो जब सूर्य इस नक्षत्र में गोचर करेंगे तो कुछ ना कुछ प्रभाव अपना छोड़ेंगे और कुछ ना कुछ प्रभाव इस नक्षत्र का लेंगे और हर जातक की कुंडली में कुछ ना कुछ प्रभाव छोड़ के जाएंगे। कहाँ से देखें rashifal? जैसा मैं हर बार कहता हूँ, लग्न से देखेंगे जो बड़े rashifal हैं तो अच्छा प्रभाव मिलेगा। लग्न से नहीं देखना या लग्न नहीं पता, कई लोगों को लग्न नहीं पता होता, तो सेकंड बेस्ट ऑप्शन आप अपनी राशि से इसको ऑब्जर्व कीजिए, जन्म राशि से। नाम राशि से तभी देखिए यदि आपको कंफर्म है कि आपका नाम आपके राशि के आधार पर या नक्षत्र के आधार पर पड़ा है। हर लग्न के साथ एक उपाय भी अवश्य बताऊंगा। तो शुरुआत करते हैं सूर्य के इस नक्षत्र परिवर्तन के rashifal का मेष के साथ। शुरुआत करते हैं मेष के साथ। मेष के लिए ये जो नक्षत्र परिवर्तन रहेगा सूर्य का, ये सबसे सकारात्मक प्रभाव जो लेके आएगा वह ये कि फाइनेंशियल चीज़ों के संबंध में कुछ ना कुछ बहुत सकारात्मक होगा। फाइनेंशियल प्लानिंग के लिए अच्छा है, इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा रहेगा और इन्वेस्टमेंट से लाभ भी आपको हो सकता है। तो यही सबसे सकारात्मक प्रभाव इस नक्षत्र परिवर्तन का रहेगा कि पैसों के संबंध में आपको ये जो पूरा कालखंड है 2 हफ्ते का, इसमें कुछ ना कुछ सकारात्मक अवश्य प्राप्त हो सकता है। जहाँ तक करियर की बात है, जो लोग जॉब करते हैं अच्छा समय है, प्रैक्टिकल अप्रोच रहेगी आपकी और जो आपको कई जगह मदद भी करेगी। जो लोग बिजनेस करते हैं, आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि किसी की मदद करने के चक्कर में अपना नुकसान करा सकते हैं, तो कोशिश कीजिएगा कि इस पूरे काल में जो 2 हफ्ते का समय रहेगा इसमें मदद करें किसी की, लेकिन इतना नहीं कि अपना ही नुकसान करा बैठें। यदि आप IT से जुड़ा कोई काम करते हैं, समय अच्छा है। जो लोग गारमेंट इंडस्ट्री से जुड़ा बिजनेस करते हैं, ये समय अच्छा है। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए समय पॉजिटिव रहेगा, लेकिन जल्दबाजी में अपना ही रिलेशनशिप स्टार्ट होते होते आप उसमें कुछ विघ्न डाल सकते हैं, तो समय अच्छा है, एक्साइटमेंट से बचिएगा। जो लोग रिलेशनशिप में हैं अच्छा समय है, आप लोग प्लानिंग कर सकते हैं फ्यूचर की और उसके कारण रिलेशनशिप में एक स्टेबिलिटी आएगी। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, ऐसा लग रहा है कि यात्रा का प्लान बनाएंगे। बहुत समय से जो एक यात्रा साथ में करना चाहते थे, शायद इस दो हफ्ते में आपको यात्रा करने का मौका मिले। स्टूडेंट्स लॉजिकल बहुत रहेंगे और उस लॉजिक का उपयोग करके, प्रयोग करके कुछ ना कुछ अच्छा हासिल कर पाएंगे। एक नकारात्मक चीज़ मुझे दिख रही है कि आप इस पूरे दो हफ्ते में अपने आप को बहुत बंधा हुआ पाएंगे, बंधन में पाएंगे। आपको लगेगा कि आप अपना जीवन अपने आप नहीं जी पा रहे और यह भावना बार बार आएगी और ये थोड़ा आपके अच्छे समय में विघ्न डाल सकती है। सेहत के हिसाब से लिवर के रोग तंग कर सकते हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। हैं Taurus पे सबसे सकारात्मक प्रभाव जो आप महसूस करेंगे इस Nakshatra Parivartan का, वह ये होगा कि आपके जो थिंकिंग में एक रुकावट आ गई थी, आपका जो एक मेंटल ब्लॉक आ गया था, आपको नए आइडियाज़ ही नहीं आ रहे थे, आपकी थिंकिंग कहीं पे जाके रुक जाती थी, इन सब चीज़ों में परिवर्तन होगा और आपके थिंकिंग में, आपके मस्तिष्क में क्लैरिटी आएगी और जो आपको कई जगह पर अवश्य मदद करने वाली है। ये बहुत पॉजिटिव चीज़ है। अगर मेंटल ब्लॉक ही हो गया तो व्यक्ति क्या सोच पाएगा। जहाँ तक करियर की बात है, थोड़ा तनावपूर्ण समय रहेगा क्योंकि कार्य का प्रेशर ज़्यादा रहेगा, कुछ ऐसा कार्य मिल सकता है जो थोड़ा मुश्किल हो, मल्टीटास्किंग करनी पड़ सकती है, फिर भी मेरे को लगता है कि आप संभाल लेंगे। जहाँ तक बिजनेस की बात है, अचानक से कुछ चेंजेस आएंगे जिनको हैंडल करना थोड़ा सा आपके लिए मुश्किल होगा। पैसों के संबंध में थोड़ा बहुत नुकसान भी आपको झेलना पड़ सकता है और अचानक से कहीं पे पैसा लगाना भी पड़ सकता है अपने बिजनेस को बचाने के लिए या बढ़ाने के लिए। तो मिला जुला सा समय दिख रहा है आपके लिए इस Nakshatra Parivartan का। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, थोड़ा सा सौम्यता रखेंगे अपने व्यवहार में तो बहुत अच्छा होगा। इस समय में ज़रा सा भी आपने रूडली बात करी तो उसका एक नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पे थोड़ा सा न नकारात्मक तो नहीं कहूँगा, निराशापूर्ण सा समय रहेगा। मतलब कि आपको ये लगेगा कि आपका जो वैवाहिक जीवन है वो किसी भी डायरेक्शन में बढ़ नहीं रहा, उसमें जो खुशियाँ थी वो कहीं लुप्त सी हो गई हैं और ये चीज़ थोड़ा परेशान करेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, सोच विचार का बहुत समय हो गया, ये चौदह दिन एक्शंस का है। जो भी सोच रहे थे उस पर एक्शन लीजिए, वरना आगे चलकर प्रॉब्लम होगी। एक नकारात्मक चीज़ जो मुझे दिख रही है कि किसी जगह पे आपको किसी की मदद की ज़रूरत पड़ेगी और आप अपने ईगो में, अपने अहंकार में उस मदद को लेने से मना कर देंगे और वहाँ पर आपका कोई कार्य अटक सकता है। सेहत के हिसाब से इन्फेक्शन तंग कर सकते हैं। जहाँ तक आपके लिए उपाय की बात है, आपको ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। हैं अब मिथुन की तरफ। आपके लिए ये Nakshatra Parivartan है, इसका जो सबसे सकारात्मक प्रभाव रहेगा वह ये होगा कि जिस नकारात्मकता से निकल नहीं पा रहे थे, जो पुरानी चीज़ें भुला नहीं पा रहे थे, जो जीवन में आगे बढ़ नहीं पा रहे थे, उस चीज़ में सुधार होगा। आप अपनी नकारात्मकता से खुद निकलने का प्रयास करेंगे, जीवन को आगे लेके जाने का प्रयास करेंगे और उसमें आपको बहुत हद तक सफलता भी प्राप्त होगी। जहाँ तक करियर की बात है, अगर आपको कोई ऐसा कार्य मिलता है जो अकेले नहीं कर सकते, इस पूरे चौदह दिन के समय में ऐसी कई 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 चांसेस आएंगे जब आप कार्य ढंग से अपने आप नहीं कर पाएंगे। उस जगह पर किसी से मदद मांगने से हिचकिएगा मत, अदरवाइज़ वो कार्य आप ढंग से नहीं कर पाएंगे और उसका खामियाजा भी खुद ही भुगतेंगे। जहाँ तक बिजनेस की बात है, कोई बड़ा निर्णय लेने से पहले सारी परिस्थितियाँ देख लें। बड़ा निर्णय गलत परिस्थितियों में गलत टाइमिंग के साथ यदि लिया तो आपके विरुद्ध ही जाएगा। परिस्थितियाँ क्या हैं, अपॉर्चुनिटी कैसी है, क्या सारी डिटेल्स क्लियर हैं, ये सब आपको पता चल जाए तभी कहीं पर आपको कदम आगे बढ़ाना है। यदि आप टेक्सटाइल इंडस्ट्री से जुड़ा कोई भी बिजनेस करते हैं तो ये चौदह दिन आपके लिए अच्छे रहेंगे। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, जो भी करें सौम्यता के साथ करें। कहीं पे भी ये मत दिखाएं अपने पार्टनर को कि आप उन पे कोई एहसान कर रहे हैं। यदि इन चौदह दिनों में आपने ऐसा कुछ किया तो उसका एक नकारात्मक प्रभाव ही आप पर अवश्य पड़ेगा। वैवाहिक जीवन के लिए यही कहूँगा कि मल्टीटास्किंग करनी पड़ेगी, क्योंकि काम का प्रेशर भी शायद ज़्यादा रहेगा और यदि आप अपने लाइफ पार्टनर को समय नहीं दे पाए तो वहाँ पे भी प्रॉब्लम होगी। तो कोशिश कीजिएगा मल्टीटास्किंग करते हुए हर चीज़ को ढंग से संभाल लें। स्टूडेंट्स के लिए अत्यंत लाभकारी समय है। ये चौदह दिन आपको कुछ ना कुछ सकारात्मक अवश्य देके जाएंगे। एक चीज़ जो थोड़ी नकारात्मक मुझे दिख रही है वह ये कि रिसेंट पास्ट में कहीं पे कुछ शॉर्टकट्स लिए थे आपने कि चलो ये अभी कर लेते हैं शॉर्टकट से, बाद में इसको पूरा कर लेंगे। वो जो शॉर्टकट्स आपने लिए थे वही इस चौदह दिन में आप पर थोड़े भारी पड़ेंगे, थोड़ा बच के रहिएगा। अगर सेहत की बात करूं तो आपको स्लीप डिसऑर्डर्स और पैरों के रोग तंग करेंगे। उपाय है गायत्री मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना। आते हैं कर्क यानी कि cancer की तरफ। जो सबसे सकारात्मक प्रभाव आप इस Nakshatra Parivartan का महसूस करेंगे वह ये होगा कि कॉन्फिडेंस आएगा, अथॉरिटी आएगी। जो बात नहीं रख पा रहे थे लोगों के सामने अथॉरिटी के साथ, बात तो रख रहे थे लेकिन अथॉरिटी नहीं थी, अपनी बातों से हट जाते थे। आपको कोई अपोज कर दे, आपकी बातों पर कोई क्वेश्चन कर दे तो उसके साथ नहीं खड़े हो पाते थे। ये सबसे अच्छा सकारात्मक प्रभाव दिख रहा है कि आपका अपने ऊपर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, अपने स्किल्स के ऊपर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और जब ऐसा होता है तो कई चीज़ों पर उसका एक बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है। जो लोग जॉब करते हैं आपसे यही कहूँगा कि नेगेटिव कलीग्स के साथ ज़्यादा समय मत व्यतीत कीजिए। हमें पता चल जाता है कि कौन सा ऐसा कलीग है, कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो हमारे लिए अच्छा नहीं है। ऐसी वाइब्स आ जाती हैं, ऐसी ऊर्जा आ जाती है। और यदि आपको लग रहा है बहुत समय से कि भाई ये व्यक्ति रहता तो आपके साथ है, आपसे अच्छी बातें करता है, लेकिन आपके पीठ पीछे कुछ नकारात्मक करता है, ऐसे लोगों से दूरियां जल्द से जल्द बना लें। जहाँ तक बिजनेस की बात है, कोई निर्णय लेना है तो पूरा फोकस करके लीजिएगा। ऐसा लग रहा है कि जल्दबाजी में कोई इम्पल्सिव निर्णय ले लेंगे और वो बिजनेस पर नेगेटिव इम्पैक्ट डाल सकता है। जो लोग कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन बेस्ड कोई जॉब करते हैं, समय अच्छा रहेगा। आप यदि एंटरटेनमेंट से जुड़ा कोई बिजनेस करते हैं तो आपके लिए अच्छा समय रहेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ये समय अच्छा दिख रहा है क्योंकि नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है और जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं, आपका एक दूसरे के ऊपर भरोसा बढ़ेगा। वैवाहिक जीवन के लिए भी अच्छा समय है। आपको अपना लाइफ पार्टनर एक फ्रेंड की तरह लगेगा और बहुत खुल के उनसे बात कर पाएंगे। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि जो नकारात्मकता, जो प्रॉब्लम्स चल रही थी जीवन में, उनका अंत हो सकता है, लेकिन एडिक्शन से बचिएगा। कोई आपकी जो आदत है जो आपका बहुत समय लेती है, वो इस समय नकारात्मक प्रूव हो सकती है। एक नेगेटिव चीज़ जो मुझे दिख रही है वह यह कि काफ़ी मूडी रहेंगे और उस मूडीनेस के कारण आप अपना ही कुछ नुकसान इस दो हफ्ते में करा सकते हैं। सेहत की जहाँ तक बात है, आंखों के रोग तंग करेंगे। उपाय है ओम भास्कराय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। Leo की तरफ आपके लिए जो सबसे सकारात्मक प्रभाव रहेगा इस नक्षत्र परिवर्तन का, वह ये होगा कि आप उन लोगों के ग्रुप से निकल जाएंगे, उन लोगों से दूर हो जाएंगे, उन चीज़ों से दूर हो जाएंगे जो आपको नेगेटिवली इम्पैक्ट करते हैं या जो चीज़ें या जो लोग आपके जीवन में कुछ सकारात्मक नहीं ऐड करते, जो कोई वैल्यू एडिशन करते ही नहीं आपके जीवन में, बस आपको पुल बैक करते हैं। आपके अंदर इतनी क्षमता आ जाएगी कि आप उनसे दूर हो पाएंगे। हमें यूजुअली पता होता है कि ऐसे कौन लोग हैं, लेकिन क्योंकि कहीं ना कहीं से एक भावनात्मक जुड़ाव होता है तो हम उनसे दूर नहीं हो पाते। लेकिन ये दो हफ्ते बहुत अच्छे हैं ऐसे लोगों से दूरियां बनाने का। करियर की जहाँ तक बात है, यदि करियर में आगे बढ़ना है, अपने स्किल्स को और इम्प्रूव करना पड़ेगा। अभी शायद कहीं पे थोड़ी कमी है, थोड़ा और सीखिए, स्किल्स इंप्रूव कीजिए, आप आगे बढ़ पाएंगे। जहाँ तक बिजनेस की बात है, ऑलमोस्ट सेम चीज़ दिख रही है। आपको अपने बिजनेस के बारे में और जानना पड़ेगा। आप उसकी मार्केटिंग पर क्या नया ट्रेंड चल रहा है, सोशल मीडिया पे क्या आपका बिजनेस एक्टिव है, इन सब चीज़ों को थोड़ा आपने और समझना पड़ेगा, तभी आपका बिजनेस थोड़ा आगे बढ़ पाएगा। यदि आप ह्यूमन रिसोर्स से जुड़ा कोई जॉब करते हैं तो ये समय अच्छा रहेगा। यदि आप कंसल्टेशन बेस्ड कोई बिजनेस करते हैं तो ये समय अच्छा रहेगा। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, कृतज्ञ रहिएगा अपने पार्टनर के प्रति। अच्छी चीज़ों पे ध्यान देंगे तो ये दो हफ्ते अच्छे जाएंगे। नकारात्मक उनके पॉइंट्स निकालेंगे तो बातें बिगड़ेंगी ही। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, एक कंटेंटमेंट की फीलिंग रहेगी, एक सेटिस्फैक्शन की फीलिंग रहेगी, जो आप दोनों को ही अच्छा महसूस करवाएगी। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि इमोशंस का ज़्यादा प्रयोग मत कीजिएगा, वरना वो चीज़ें आपके विरुद्ध ही जाएंगी। एक नकारात्मक चीज़ जो मुझे दिख रही है कि आपके कई काम डिले होंगे और उसमें ज़रूरी नहीं कि आपकी ही गलती हो, लेकिन वो जो डिले का काम का होगा वो बहुत फ्रस्ट्रेट आपको करेगा। सेहत के हिसाब से समय ठीक ठाक दिख रहा है। कभी कभी कोई न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो सकती है, उसके कारण थोड़ी एनर्जी लो हो सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना है। चलते हैं कन्या यानी कि Virgo की तरफ। आपके लिए जो Nakshatra Parivartan का सबसे सकारात्मक प्रभाव रहेगा वह ये होगा कि जहाँ पे डिसीजंस नहीं ले पा रहे थे, इनडिसाइसिव हो रहे थे, कोई निर्णय लेना होता था उसको समझ ही नहीं पाते थे, कोई निर्णय लेना होता था तो कंफ्यूज हो जाते थे, इन सारी चीज़ों में आपको सुधार देखने को मिलेगा। आप कोई बहुत अच्छा निर्णय ले पाएंगे और ओवरऑल भी आपकी जो एनालाइजिंग कैपेसिटी होगी चीज़ों की वो बहुत अच्छी रहेगी। जहाँ तक करियर की बात है, यही सेम चीज़ दिख रही है। शायद कोई बड़ा निर्णय लेना चाहते हैं या चाहते थे, लेकिन जब कोई इम्पोर्टेंट कदम उसके लिए उठाना था आप रुक जाते थे, सहम जाते थे। इन चौदह दिनों में आपको वो इम्पोर्टेंट स्टेप उठाने में मदद मिलेगी, सहायता मिलेगी, क्योंकि साहस रहेगा और जैसा मैंने कहा डिसीजन लेने की क्षमता अच्छी रहेगी, तो वो चीज़ आपके कार्यक्षेत्र में मदद करेगी। यदि एंटरटेनमेंट से जुड़ा कोई कार्य करते हैं लाभ होगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, देखिए पर्सनल लाइफ में हो सकता है कुछ अप्स एंड डाउन्स आ रहे हों, उसका प्रभाव अपने बिजनेस पर यदि आपने पड़ने दिया तो नकारात्मक समय होगा। लव लाइफ के हिसाब से एक अनिश्चितता, एक अविश्वास रहेगा। अविश्वास यानी कि विश्वास की कमी, ये चीज़ हमेशा माइंड में चलती रहेगी। थोड़ा शक भी कर सकते हैं आप अपने पार्टनर पे, अब ये चीज़ सच है या नहीं वो तो काफ़ी चीज़ें देख के पता चलता है, लेकिन ये चीज़ आपके मन में रहेगी जो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, ऐसा लग रहा है कि छोटी-छोटी बातों पर आपकी बहस होगी जहाँ पर आराम से अवॉइड हो सकती थी, और वही चीज़ नकारात्मक आपके वैवाहिक जीवन को करेगी। स्टूडेंट्स से यही कहूँगा कि थोड़ा नया रास्ता निकालिए, थोड़े क्रिएटिव बनना पड़ेगा। किसी ने कुछ किया तो हम भी वैसे ही सफल हो जाएंगे, ये रास्ता नहीं अपनाना। एक नकारात्मक चीज़ दिख रही है कि कहीं कहीं पे लाइफ से बहुत डिससेटिस्फाइड हो जाएंगे, और जब ऐसा होता है तो नीरस सा जीवन हो जाता है, कुछ करने का मन नहीं करता। ऐसा ही आपके साथ कभी-कभी हो सकता है।
सेहत के हिसाब से इन्फेक्शन तंग कर सकते हैं, रक्त विकार तंग कर सकते हैं। उपाय यह है, आपको ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। हैं तुला यानी कि लिब्रा की तरफ। आपके लिए इस Nakshatra Parivartan का जो सबसे सकारात्मक प्रभाव मुझे दिख रहा है वह ये होगा कि हर चैलेंज को एक्सेप्ट कर कर उसको पूरा कर पाएंगे। एक अलग सी दृढ़ता आपके अंदर रहेगी, एक अलग सी संकल्पता आपके अंदर रहेगी। और जैसा मैंने कहा, कोई भी आपको मुश्किल मिल जाए, भले ही इससे पहले कुछ दिन पहले यानी कि 6 जुलाई से कुछ दिन पहले हर चीज़ आपको बहुत मुश्किल लग रही होगी, ये जो 14 दिन जाएंगे इसमें आप हर मुश्किल का सामना बहुत अच्छी तरह से करेंगे। ना सिर्फ सामना करेंगे, उस चीज़ को पूरा भी करेंगे। जो लोग जॉब करते हैं थोड़ा सा तनाव ज़्यादा बढ़ सकता है। मैं ये कहूँगा कि व्यर्थ की चिंताओं से अपने आप को दूर रखिएगा, वरना एक नकारात्मक प्रभाव उसका पड़ेगा। हेल्थ इंडस्ट्री से जुड़ा जॉब करते हैं, लाभ होगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, आपके लिए ठीक ठाक सा समय है, लेकिन बस ये कहूँगा कि कभी-कभी थोड़ा रेस्टलेसनेस हो सकती है। हो सकता है घर में कुछ प्रॉब्लम चल रही हो, हो सकता है हेल्थ प्रॉब्लम चल रही हो, और उस चीज़ का प्रभाव आपके डिसीजन मेकिंग पर हो सकता है और एक नकारात्मक प्रभाव हो सकता है। तो यदि किसी चीज़ के बारे में बड़ा डिसीजन लेना है तो किसी से राय मशवरा की कर लीजिएगा, क्योंकि इस समय कुछ ना कुछ चीज़ होगी जो आपको अच्छा डिसीजन लेने से रोकेगी। वो हेल्थ इश्यूज हो सकते हैं, फैमिली इश्यूज हो सकते हैं। यदि आप टूरिज्म से जुड़ा कोई बिजनेस करते हैं, समय अच्छा रहेगा। नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है, उसके लिए सकारात्मक समय है। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, शादी की तरफ बढ़ना चाहते हैं, उनका भी समय अच्छा है। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, एक सिंपल सूदिंग समय बिता पाएंगे और एक इमोशनल स्पिरिचुअल लेवल पर आपका कनेक्शन रहेगा। स्टूडेंट्स, आपको इस समय लोगों से यानी कि अपने कलीग्स से, अपने को स्टूडेंट से सॉरी मदद मांगनी पड़ेगी, क्योंकि कहीं ना कहीं अटकेंगे तो अपने को स्टूडेंट से, अपने दोस्तों से मदद मांगने से हिचकिएगा मत। एक चीज़ थोड़ी सी नकारात्मक लग रही है, ज़िद्दीपना थोड़ा आ जाएगा और वो जो ज़िद्दीपना है वो कहीं ना कहीं आपको कोई नुकसान भी देकर जा सकता है, स्पेशली पर्सनल लाइफ में। सेहत की जहाँ तक बात है, एसिडिटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। उपाय है ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। चलते हैं स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। जो सबसे सकारात्मक प्रभाव इस Nakshatra Parivartan का रहेगा वह ये होगा कि आपके अंदर बहुत डिटर्मिनेशन आ जाएगा। शायद इससे पहले डिटर्मिनेशन में कुछ कमी आ जाती थी, कार्य शुरू करते थे छोड़ देते थे। उन सारे कार्यों को पूरा करने के लिए ये जो 2 हफ्ते का समय है बहुत अच्छा है। कम्युनिकेशन पावर आपकी बढ़ेगी और उसका भी फ़ायदा आपको बहुत जगह मिलेगा और इमेजिनेटिव भी बहुत रहेंगे। अच्छा समय दिख रहा है। करियर की जहाँ तक बात है, आपसे एक ही चीज़ कहूँगा कि यदि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यानी कि IT sector से जुड़ा कोई कार्य करते हैं, समय बहुत अच्छा है, इसका लाभ उठाइएगा।
थोड़े से डिप्लोमेटिक रहिएगा, लेकिन स्पेशली किसी बड़ी कंपनी में काम करते हैं तो। जो लोग बिजनेस करते हैं, जैसा मैंने शुरू में कहा, कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी रहेगी, उसका उपयोग कीजिएगा। जब आप अपने क्लाइंट से स्पेशली बात करते हैं या आपकी कंपनी में जो लोग बात करते हैं, उनको आपने ये चीज़ बतानी है कि क्लाइंट से एकदम सौम्यता से बात करनी है, क्योंकि इस चौदह दिन के समय में यदि किसी भी क्लाइंट से आपने थोड़ा सा भी रूड तरीके से बात किया, उसका एक बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। आपको लगेगा कि एक क्लाइंट तो कुछ ज़्यादा नहीं करेगा, लेकिन अगर बड़ा अमाउंट है, कुछ बड़े अमाउंट में डीलिंग करते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, ठीक ठाक सा समय है। जिनका नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन हो गया था उनके लिए कुछ सकारात्मक हो सकता है। जो लोग वैवाहिक जीवन में बंधे हुए हैं उनके लिए अच्छा समय है, इमोशनल कनेक्ट अच्छा रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए यही कहूँगा कि रोमांस की तरफ अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा समय व्यतीत करने का मन करेगा और ये आपके लिए नकारात्मक हो सकता है। एक नकारात्मक चीज़ जो मुझे लग रही है वह ये कि यदि आप अपनी जीवन में किसी पावरफुल पोजीशन में हैं, पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, सोशल लाइफ में, तो आप उसका गलत इस्तेमाल करते हुए दिख रहे हैं। आपको लगेगा कि उसका आप ओवर you, उस आप अपनी पावर का अब्यूज़ कर सकते हैं, पावर अब्यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वो चीज़ आगे चलकर आपको नकारात्मक प्रभाव अवश्य देगी। जहाँ तक सेहत की बात है, एंग्जाइटी की प्रॉब्लम तंग करेगी। उपाय यह है आपके लिए कि आपको ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। हैं धनु यानी कि Sagittarius की तरफ। जो सबसे सकारात्मक चीज़ मुझे दिख रही है इस नक्षत्र परिवर्तन की आपके लिए, वह ये होगी कि जहाँ पर अपने आप को भ्रमित पा रहे थे, कंफ्यूज्ड पा रहे थे, जिन चीज़ों से निकल नहीं पा रहे थे, जिन कन्फ्यूजन्स ने आपको बांध के रखा हुआ था, उन सब कन्फ्यूजन्स को तोड़कर आगे निकल पाएंगे। भौतिक जीवन में जो प्रॉब्लम्स आ रही थी, पैसे की दिक्कत हो रही थी, मेटलिस्टिक वर्ल्ड में कुछ आपको प्रॉब्लम हो रही थी, कुछ चीज़ प्राप्त करना चाहते थे लेकिन वहाँ पर कुछ रुकावटें आ रही थी, इन सब संबंधों में आपको कुछ ना कुछ अच्छा अवश्य प्राप्त होगा। अच्छा दिख रहा है आपके लिए नक्षत्र परिवर्तन। जहाँ तक करियर की बात है, आपसे यही कहूँगा कि यदि बहुत समय से कुछ सोच विचार कर रहे थे तो अब समय है एक्शन लेने का। प्लानिंग बहुत हो गई, अब उस प्लानिंग को इम्प्लीमेंट करने का टाइम है। जहाँ तक बिजनेस की बात है, किसी क्रिएटिव फील्ड में काम करते हैं तो ये चौदह दिन बहुत सक्सेसफुल आपके लिए हो सकते हैं। नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए अच्छे दिन हैं। जो लोग रिलेशनशिप में हैं, आपकी जो प्लानिंग थी कि किस तरह से रिलेशनशिप को आगे लेके जाना है, वो काम करते हुए दिखेगी। वैवाहिक जीवन में अच्छा समय है, लेकिन थोड़ा सा आपको कुछ अलग करना पड़ेगा, कुछ क्रिएटिव करना पड़ेगा, वरना चीज़ें नीरस से हो जाएंगी। स्टूडेंट्स, थोड़ा धैर्य दिखाने की ज़रूरत है, जल्दबाजी में कुछ मत कीजिएगा, नकारात्मक प्रभाव मिलेंगे। एक चीज़ जो आपके लिए नेगेटिव प्रभाव दे सकती है इन चौदह दिनों में, वो है आपका र्यूड बिहेवियर। किसी से बुरी तरह से यदि बात करेंगे तो उसका नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। सौम्यता रखिएगा वाणी में, व्यवहार में।
जहाँ तक कोई हेल्थ इश्यूज़ की बात है तो आपको आँखों की प्रॉब्लम और कुछ उल्टा सीधा खाना खाने के कारण प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय है आदित्य हृदय स्तोत्र एक बार सुनिएगा। अब चलते हैं मकर यानी कि कैप्रिकॉन की तरफ। आपके लिए जो इस नक्षत्र परिवर्तन का सबसे अच्छा प्रभाव रहेगा वह होगा पैसे के हिसाब से। फाइनेंशियल गेन्स होंगी, पैसा जो रुक रहा था वो वापस आ सकता है, अकस्मात धन लाभ हो सकता है। पैसे के संबंध में बहुत अच्छी चीज़ें इन चौदह दिनों में आपको अवश्य प्राप्त होंगी। रिटर्न्स अच्छे मिलेंगे, इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। कहीं पे पैसा एकदम अटक गया था, उम्मीद ही नहीं थी, वहाँ से भी थोड़ा बहुत पैसा वापस आ सकता है। अच्छा रहेगा आपके लिए। करियर सकारात्मक चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं। जो चेंजेस चाहते थे कि आए वही चेंजेस, सकारात्मक चेंजेस आपके कार्यक्षेत्र में आएंगे। यदि आप मीडिया से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं लाभ होगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, आपको कुछ यात्राएं करनी पड़ेंगी। जो यात्राएं आपको बहुत पहले कर लेनी चाहिए या जिनको आप अवॉइड कर रहे थे, शायद इस समय वो करनी पड़े और उसके कारण कुछ काम आपके पूरे होंगे। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, कई आ, आपके बीच में ओपिनियंस मिसमैच होंगे, यानी कि आप कुछ और कहेंगे, आपके पार्टनर कुछ और कहेंगे, इसके कारण मतभेद बहुत होंगे और वो मतभेद मनभेद में भी बदल सकते हैं। डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस बहुत तंग करेगी आपको इन चौदह दिनों में। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, यहाँ पे ठीक ठाक है, लेकिन शायद प्रायोरिटी पे नहीं रखेंगे आप अपने लाइफ लाइफ पार्टनर को, और वो कहीं कहीं थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, ठीक ठाक सा समय है, लेकिन ज़्यादा किसी पे डिपेंडेंट मत रहिएगा। एक नकारात्मक चीज़ दिख रही है कि आपके अच्छे व्यवहार का, आपके इनोसेंस का या आपके दयालु व्यवहार का कोई नकारात्मक प्रभाव उठा सकता है, नकारात्मक लाभ उठा सकता है, प्रभाव नहीं। यानी कि आप किसी की मदद कर रहे हैं और उसको पता है कि आप थोड़े दयालु हैं, तो वो उस चीज़ का गलत फ़ायदा उठाएगा। इस चीज़ से थोड़ा सा आपको बचना है। किसी की मदद करने के चक्कर में इन चौदह दिनों में अपना भी नुकसान करा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, सर के रोग तंग करेंगे। उपाय यह है कि आपको गायत्री मंत्र का एक सौ आठ बार जाप करना। चलते हैं Aquarius यानी कि कुंभ की तरफ। आपके लिए जो सबसे सकारात्मक प्रभाव रहेगा इस नक्षत्र परिवर्तन का सूर्य के, वह ये होगा कि आपका अपने ऊपर बहुत विश्वास बढ़ जाएगा। इसके साथ ही आपको कई जगह से मदद मिलेगी जो आपके कार्य अटके थे उनको पूरा करने के लिए, और एक बैलेंस आता हुआ दिखेगा। अच्छा लग रहा है आपके लिए नक्षत्र परिवर्तन। जहाँ तक करियर की बात है, जो मेहनत कर रहे थे उसके अच्छे परिणाम मिलेंगे। बहुत अच्छा आपके लिए दिख रहा है ये नक्षत्र परिवर्तन। यदि आप फूड इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी काम करते हैं लाभ होगा। जहाँ तक बिजनेस की बात है, यहाँ पे भी सब कुछ अच्छा दिख रहा है। ऐसा लग रहा है कि कई समय से जो निर्णय लेना चाहते थे अब वो निर्णय लेंगे, ना केवल लेंगे उसको अच्छी तरह से एग्जीक्यूट करेंगे, और जो कार्य कर रहे थे, यानी कि कहीं पे मेहनत कर रहे थे अपने बिजनेस में, उसके भी अच्छे परिणाम आपको इस 14 दिन के समय में प्राप्त हो सकते हैं। अच्छा समय है आपके लिए। बिजनेस भी यदि आप फूड इंडस्ट्री से जुड़ा या हेल्थ इंडस्ट्री से जुड़ा कुछ भी करते हैं, लाभ होगा। लव लाइफ, नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए अत्यंत लाभकारी समय है। नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो सकता है। जो लोग रिलेशनशिप में हैं और शादी की तरफ बढ़ना चाहते हैं, उन लोगों के लिए स्पेशली ये 14 दिन बहुत महत्वपूर्ण है। रुकावटें दूर होंगी। वैवाहिक जीवन, आपको यही कहूँगा कि फैमिली प्लानिंग के लिए 14 दिन बहुत अच्छे हैं। यदि रुकावटें आ रही थी तो चीज़ें किसी ना किसी पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ सकती हैं। स्टूडेंट्स, अत्यंत लाभकारी समय है आपका। यदि कोई एग्ज़ाम पड़ता है तो बहुत अच्छा रहेगा। मेरे ख्याल से इस नक्षत्र परिवर्तन का सबसे अच्छा प्रभाव यदि किसी लग्न या राशि पे पड़ रहा है तो वो कुंभ ही होगा। अच्छा रहेगा आपके लिए सब कुछ। एक नकारात्मक चीज़ जो मुझे दिख रही है वो कभी-कभी आप बहुत कम इमोशनल होंगे। इसका मतलब यह है कि किसी के प्रति इमोशंस फील ही नहीं करेंगे और वो चीज़ थोड़ा बहुत नकारात्मक प्रभाव देगी। सेहत की जहाँ तक बात है, आपको चेस्ट संबंधित रोग तंग करेंगे। उपाय है ओम आदित्याय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना। चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। आपके लिए जो सबसे सकारात्मक प्रभाव इस नक्षत्र परिवर्तन का रहेगा वह ये होगा कि सक्सेस मिलेगी। किस चीज़ में? यदि पिछले एक महीने से, 2-3 हफ्तों से, कुछ दिनों से बहुत मेहनत कर रहे थे तो उसके बहुत अच्छे परिणाम आपको इन 14 दिनों में देखने को मिलेंगे। कुछ ना कुछ अकम्प्लिश करेंगे, कुछ ना कुछ बहुत अच्छा अचीव करेंगे और ऐसा लग रहा है कि पॉपुलैरिटी कहीं ना कहीं से प्राप्त हो सकती है। कहीं ना कहीं से कुछ ऐसा हो सकता है जो आपको कई जगहों पर फेमस कर देगा, कई जगहों पे आपका मान सम्मान बढ़ेगा, कई जगहों पर आपको रिकग्निशन मिलेगा। बहुत अच्छा दिख रहा है आपके लिए नक्षत्र परिवर्तन। एक चीज़ कहूँगा, बहुत मेहनत यदि कर रहे थे, अच्छे रिजल्ट यदि मिले हैं, पैसा आया है तो थोड़ा उसको एंजॉय भी कीजिएगा। पैसा यदि है उसको एंजॉय ही नहीं कर रहे तो पैसा किसी काम का होता नहीं है। तो यदि आप मेहनत कर रहे हैं तो उसको आप थोड़ा सेलिब्रेट भी कीजिएगा, जो सक्सेस यदि इस समय में या इससे पहले भी थोड़ा आपने प्राप्त की हो। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत अच्छा समय है। जो प्लानिंग कर रहे थे वो चीज़ सही डायरेक्शन में बढ़ेगी। बिजनेस के लिए तो अत्यंत लाभकारी समय है। अचानक से आपको बहुत कुछ प्राप्त हो सकता है, आपके आइडियाज़ काम करना शुरू हो जाएंगे। मैं कई बार बता चुका हूँ, बिजनेस आइडियाज़ से चलते हैं। जिसका आइडिया अच्छा उसका बिजनेस अच्छा। तो आइडियाज़ आपको बहुत अच्छे आएंगे, वो भी काम करेंगे और जो आइडियाज़ ऑलरेडी लगा रहे थे अपने बिजनेस में वो भी इम्प्लीमेंट होकर अच्छा काम आपको अच्छे लाभ देना शुरू कर देंगे। बहुत अच्छा दिख रहा है करियर, बिजनेस दोनों के हिसाब से। यदि गवर्नमेंट जॉब करते हैं तो बहुत अच्छे 14 दिन रहेंगे। बिजनेस करते हैं यदि आप ह्यूमन रिसोर्स या फूड से जुड़ा, अच्छा समय रहेगा।
जहाँ तक रिलेशनशिप की बात है, अपने पार्टनर से खुले मन से बात कीजिएगा। कोई ना कोई बात आपके मन में भी है, कोई ना कोई बात उनके मन में भी होगी जो सामने नहीं आ पा रही, क्योंकि खुले मन से बात नहीं हो पा रही। वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा है, इमोशनल फिजिकल दोनों कंपैटिबिलिटी अच्छी रहेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि ज़्यादा कुछ बदलाव मत कीजिएगा। जब चीज़ें ठीक जा रही हों तब बहुत बदलाव नहीं करने चाहिए। अगर सब कुछ आपके लिए ठीक ही चल रहा है तो बहुत ज़्यादा चेंजेस मत लाइएगा, उसका नकारात्मक प्रभाव होगा। एक चीज़ जो थोड़ी नकारात्मक मुझे दिख रही है आपके लिए, अ, कई चीज़ों से बीच का रास्ता निकाल कर भागने की कोशिश करेंगे या साइड का रास्ता निकाल कर भागने की कोशिश करेंगे, जिसको कहते हैं शॉर्टकट लेने की कोशिश करेंगे। वो शॉर्टकट्स आपके लिए बहुत, अ, नुकसानदायक हो सकते हैं, तो इस समय में कुछ भी शॉर्टकट लेने का प्रयास ना करें। जहाँ तक सेहत की बात है, सर के रोग, स्लीप डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। आपके लिए उपाय यह है, आपको गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करना है। तो ये था सूर्य नक्षत्र परिवर्तन पर मेरा एक विश्लेषण। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।